मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का मंदिर 22 जनवरी को उसका उद्घाटन होना है और इस आंदोलन के प्रणेता नायक थे लाल कृष्ण आडवाणी, उनके साथ मुरली मनोहर जोशी। आडवाणी पंचानवे साल को क्रॉस कर चुके हुए हैं, फिर भी स्वस्थ हैं और मुरली मनोहर जोशी भी नब्बे पार हैं। इन दोनों को निमंत्रण देने के लिए चंपत राय स्वयं गए, जो राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के सर्वे सर्वा एक तरह से हैं। आडवाणी जी और मुरली मनोहर जोशी जी को निमंत्रण देने के बाद उनसे आग्रह किया गया कि वो यदि उद्घाटन में ना आए तो ज़्यादा बेहतर। बस क्या था, ये खबर फैलते ही बवाल मच गया। उन लोगों ने सवाल किया जो rammandir के विरोध में राम भक्तों पर गोली चलाते थे, जिनने सवाल उठाया था कि राम और रामायण का वजूद नहीं है। सोशल MEDIA पर lalkrishnaadvani, murlimanoharjoshi ट्रेंड करने लगे कि इन्हें जाने से रोका गया। चंपत राय स्वयं कहते हैं कि हम इन्हें निमंत्रण देने गए थे। मुरली मनोहर जोशी जी ने जिद कर दिया कि वो जरूर जाएंगे। उनके घुटने का ऑपरेशन हुआ है, वो नब्बे पार हैं, आडवाणी जी पंचानवे पार हैं। सवाल ये है, आप ऐसे कंडीशन में जब अयोध्या में दुनिया भर की भीड़ लगनी है, क्या अपने घर के किसी नब्बे सौ साल के बुजुर्ग को ले जाना चाहेंगे? मुझे लगता है कि आप अपने पिता को भी इस अवसर पर नहीं ले जाना चाहेंगे यदि उनकी उम्र सत्तर पचहत्तर के पार है, क्योंकि आप उनकी चिंता करते हैं। ऐसे समय में लाख व्यवस्था होने के बाद भी नब्बे पंचानवे साल के वृद्ध के को लेकर के चिंता रहती है। सरकार या राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट ने लगभग संभवतः यही चिंता की होगी। लेकिन हमेशा एक दौर में आडवाणी से नफरत करने वालों ने आडवाणी से मोहब्बत करनी शुरू कर दी थी, तब जब narendra modi का अवतरण हुआ था। ये सब के सब आडवाणी से नफरत करते थे कि इन्हें वाजपेयी आडवाणी को वो वाजपेयी बनाना चाहते थे। जब वाजपेयी युग लद गया तो narendra modi को आडवाणी बनाने लगे। फिर वो दौर आया कि मोदी के रास्ते रोकने के लिए वो शिवराज का कद बड़ा करना चाह रहे थे कि शिवराज बेहतर है। आज उन्हें वो आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी प्रिय लगने लगे हैं, उनकी चिंता करने लगे हैं जिस मुरली मनोहर जोशी और आडवाणी से ताउम्र ये नफरत करते रहे, क्योंकि rammandir आंदोलन के प्रणेता थे।
आडवाणी और जोशी। अब सवाल ये है कि आडवाणी और जोशी की चिंता राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट कर रहा है या रामद्रोही? वो जिनने गोलियां चलाई, वो लोग जिनने सोशल MEDIA पर हमेशा ट्रेंड किया, वो लोग जो सुप्रीम कोर्ट में rammandir पर जजमेंट आने देने से हर हाल में उसे रोकना चाहते थे। बहस यह छिड़ गया है कि क्या सचमुच सरकार rammandir निर्माण से rammandir आंदोलन के प्रणेता को जाने से रोकना चाहती है। आडवाणी जी नहीं जाएंगे, मुरली मनोहर जोशी की जिद बता करके ये संदेश दिया जा रहा है कि वो चाहते हैं जाना। इस अवसर का हर कोई साक्षात साकार होना चाहता है। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को लेकर के rammandir पर जजमेंट में हर जज उसका हिस्सेदार बनना चाह रहा था, क्योंकि राम सनातन में सबके प्रिय हैं, हर कोई राममय होना चाहता है। तो अंतिम समय में आडवाणी जी और मुरली मनोहर जोशी जी भी चाहेंगे कि ऐसे अवसर के वो से साक्षात्कार उनका हो सके, उसके गवाह वो बन सकें। लेकिन कुछ शारीरिक मजबूरियां होती है, समय की कुछ मजबूरियां होती है। जो चिंता चंपत राय आडवाणी जी और मुरली मनोहर जोशी जी की कर रहे हैं, वो चिंता हर व्यक्ति अपने पिता तुल्य व्यक्ति के लिए करता है, क्योंकि उनका स्वास्थ्य, उनकी जिंदगी सबसे प-, प्रमुख होती है। कानून भी मानता है कि आपकी जिंदगी सबसे प्रमुख है, महत्वपूर्ण है। ऐसे में जिस उम्र से आडवाणी जी और मुरली मनोहर जोशी जी गुजर रहे हैं, उस दौर में इस बात की चिंता की जानी जरूरी, जरूरी है, क्योंकि हर किसी को भी रोका नहीं जा सकता अयोध्या आने से। लेकिन अयोध्या और राम के प्रति आस्था, ये सैकड़ों साल से जो सनातन भारत का किसका सपना था, वो पूरा होना है। हर भारतीय, दुनिया भर में हर सनातनी उसका गवाह बनना चाहेगा। कोई ऐसा नहीं होगा जो rammandir उद्घाटन के समय अयोध्या में अपने आप को साक्षात करना नहीं चाहेगा। लेकिन हर किसी के लिए संभव भी तो नहीं है। इसीलिए राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट ने देश में आह्वान किया है कि आप अपने हर मंदिर में इसकी व्यवस्था करें ताकि उसका लाइव प्रसारण हो सके, लोग देख सकें। लगभग 140 करोड़ का ये देश अयोध्या में समा नहीं सकता। कुछ चीज़ों की मजबूरी होती है, ऐसी स्थिति में किसी को रोका नहीं जा सकता। माना जा रहा है कि 100 से ज़्यादा ट्रेन अयोध्या के लिए चलेगी, लेकिन इतनी भीड़ और व्यवस्था करना भी सरकार और व्यव-, सिस्टम की जिम्मेदारी बनती है। ऐसे में जो चिंता lalkrishnaadvani जी और मुरली मनोहर जोशी जी के लिए किया गया है, वो एक ऐसे व्यक्ति जिसके आप शुभचिंतक हैं उसके लिए जरूरी है। आडवाणी जी की यदि इच्छा होगी तो वो जाएंगे, मुरली मनोहर जोशी की यदि इच्छा होगी तो वो जाएंगे, लेकिन इस मुद्दे से खेलना ये बताता है कि आपने सालों तक जिससे नफरत किया उससे प्रेम में आपकी शरारत क्या है। जय श्री राम।